Hi guys, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ बहुत बढ़िया टॉपिक पे वीडियो लेके आई हूँ। जिनको melasma pigmentation है उनके लिए ये खास कर वीडियो है। सबसे पावरफुल skincare मैं melasma के लिए आज आपको बताने वाली हूँ, जिसमें कुछ एक्टिव शामिल होंगे और बाकी आपके घर के प्रोडक्ट्स या घर की चीज़ों से आपका melasma pigmentation बिल्कुल फेड हो, हो जाएगा। और इसके लिए कोई भी केमिकल वैसे चीज़ों की बाहर से ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं होगी। सबसे पहले मैं आपसे बात करती हूँ जिनको pigmentation होती है, यानी कि उसका मेलानिन की मात्रा ज़्यादा हो जाती है, मेलानिन की मात्रा, और काफ़ी कुछ कमियां होती हैं, विटामिन की कमी होती हैं, जिनकी वजह से pigmentation बढ़ता जाता है, वो melasma हो जाता है। अब उसको हटाने के लिए लोग बहुत से क्रीम्स हैं, बहुत से एक्टिव्स ट्राई करते हैं, बहुत से लोशन ट्राई करते हैं, लेकिन कुछ लोशन फ़र्क कर जाते हैं, हल्का फुल्का फ़र्क करते हैं, लेकिन फिर वैसे जस के तस होते हैं। आपको हम सिंपल skincare बता देते हैं जिसकी वजह से आपके melasma या pigmentation बहुत जल्दी फेड हो जाएंगे और आपका स्किन एक इवन टोन स्किन में आने लगेगा। सबसे पहली चीज़ है कि आपको फेस वॉश जो है वो केमिकल बेस्ड फेस वॉश नहीं करना है जितने दिन तक आप ये ट्रीटमेंट कर रहे हैं। अब आप सोचेंगे कि अगर केमिकल फेस वॉश नहीं करना है तो करना क्या है। सबसे पहले आपको दूध से क्लीन करना है फेस, कच्चे दूध से कर लीजिए। उसके बाद आपको अपने फेस पे दही लगानी है। दही में लैक्टिक एसिड होता है जो कि pigmentation को दूर करने में बहुत सहायक होता है, स्किन को ट्रीट भी करता है। Melasma को ट्रीट करने के लिए सबसे ज़रूरी होता है दही, लैक्टिक एसिड। दही को चेहरे पे लगा के मसाज करनी है, उसके ऊपर से फिर थोड़ा सा एक चम्मच दही हाथ में लेके लेयर की तरह फेस मास्क की तरह लगा के पाँच से दस मिनट बैठ जाना है। उसके बाद आपको पानी से वॉश कर लेना है। मानती हूँ थोड़ा सा आपको लगेगा कि ऑयली ऑयली, क्योंकि दही है, ऑयली ऑयली लगेगा, लेकिन ठीक है, वो आपका ट्रीटमेंट है। थोड़ी देर में स्किन आपकी नॉर्मल आने लगेगी। रेगुलर दही के इस्तेमाल से आपका स्किन का रंग भी निखरेगा, स्किन में लैक्टिक एसिड की वजह से चेहरे पे ग्लो भी आएगा और चेहरे की स्किन जो है वो काफ़ी अच्छी और मतलब वेलवेट टच वाली बहुत सॉफ्ट एंड सपल होने लगेगी। आप करके देखिएगा। सबसे पहले हमने आपको इसीलिए बताया कि फेस क्लीन क्लींजर के लिए आपको दही चाहिए। दूध पे कॉटन भिगो के आपको फेस क्लीन करना है, उसके बाद दही से मसाज करनी है, दही का पैक लगा के दस मिनट बाद धो देना है। अब जो है आपको आ, क्रीम क्या लगानी है। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि इसके साथ ही साथ आपको एक फेस पैक लगाना है जो कि आपके melasma को बहुत जल्द ठीक कर देगा। ये लैक्टिक एसिड वाला काम करने के साथ ही साथ आपको पर डे जो चंदन की लकड़ी होती है ना, जो भगवान को घिस के हम लोग टीका लगाते हैं, चंदन की लकड़ी को अब जब घिसेंगे उसका पेस्ट निकलेगा पानी से पत्थर पे घिस के, उस पेस्ट को आपको सुबह शाम अपने melasma वाली जगह पे लगाना है।
दही का मसाज, दही का पैक लगाने के बाद आपको ये लगाना है, चंदन का पैक लगाना है और उस जगह पे लगाना है। घंट, कुछ घंटों का फ़र्क कर लीजिएगा, जैसे सुबह सुबह तो आपने क्लींजिंग और दही वाला कर लिया, जो कि आपके स्किन को टोन भी कर देता है। इसके बाद थोड़ी देर रुकने के बाद, दिन में अपने काम वाम के बाद आपको एक पैक लगा लेना है, थोड़ी देर आराम रेस्ट के समय वो आपको चंदन का पैक लगा लेना है। इसके बाद रात में आपको चंदन का पैक लगा के 10-15 मिनट छोड़ना है, जब एकदम ड्राई हो जाता है तब पानी से धो लीजिए। इसके बाद रात में आपको फिर से दूध से चेहरा साफ करना है, यानी कि क्लीन करना है और दही से चेहरे पे मसाज करके पानी से धो लेना है। और लास्ट में आपको एक ट्यूब, केमिकल ट्यूब बता रहे हैं, मेलाश्योर, जो कि आपके melasma को 100% ठीक करने में, 100 नहीं तो 80% ठीक करने में बहुत इफेक्टिव है। मेलाश्योर ट्यूब लेके अपने पास रख लेना है और रात में इसको आपको पैक की तरह लेयर लगा के सोना है, जहाँ जहाँ आपके pigmentation है। कोशिश करिएगा आसपास का सारा इलाका कवर करे। अगर इतने में pigmentation है तो ये इतना हिस्सा कवर करे, यहाँ पे जहाँ पे भी आपको लगता हो वहाँ पे आपको कवर करना है मेलाश्योर से। और उसके बाद आपको सो जाना है। रात, रात, रात में सोने से 15 मिनट पहले ये काम करना है, उसके बाद आपको सो जाना है। ये आपको तभी लगाना है जब आपको कोई काम नहीं है, आप एकदम बेड पे हैं, तभी आप ये सिर्फ लगा के सो सकते हैं। तो ये सुबह से लेकर रात तक का आपका skincare मैंने आपको melasma का बता दिया। सिर्फ मेडिसिन में आपको मेलाश्योर खरीद के रखना है, बाकी घर पे आपको क्लींजिंग दूध से करनी है और इसके बाद मसाज और टोनिंग जो है वो आपको लैक्टिक एसिड वाले अच्छे दही से करनी है। घर की जमी दही हो तो बहुत अच्छी है, डिब्बे वाली भी यूज़ कर सकते हैं। और उसी से पैक भी लगा लेना, जिससे आपका स्किन इवन टोन होने लगेगा, स्किन में जो भी कमियां हैं वो पूरी होने लगेंगी। इसके बाद आपको दिन में फेस पैक लगाना है चंदन का, बिल्कुल प्योर चंदन लकड़ी वाला घस के और गाढ़ा गाढ़ा इस तरह से लगा के सो जाना है। और रात में आपको फिर से क्लींजिंग करनी है, दही से मसाज करके मुंह धो लेना है, उसके बाद मेलाश्योर अपने फेस पे लगा लेना है। अब इसके बाद रिजल्ट आपको एक महीने में ऐसा दिखेगा कि मिरेकल, आप जो कहेंगे कि ये चीज़ें अगर मैं पहले करती तो शायद अब तक ये काले दाग या ब्राउन कलर के दाग नहीं होते। Melasma में आपको काले, बिल्कुल काले जेट ब्लैक बहुत कम होते हैं, लेकिन ब्राउन ब्राउन स्पॉट्स और दाग पूरा होता है। ये चीज़, ये चीज़ पूरी ले लेते हैं जिनको होता है, तो आप देखते ही हैं बहुत उनको वो लगता है। अगर मेकअप करने जाओ तो कंसीलर भी ज़्यादा लगता है, कंसील से पूरा करेक्टर से और कंसील से छुपाना भी पड़ता है। तो हर चीज़ की रेमेडी है, हर चीज़ की दवा है। और हमारे घर पे ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपके 100% वर्क करती है, आपको स्किन को, आपकी बीमारी को सुधार सकती है। तो ये करके देखिए और फिर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपना कमेंट जरूर हमको बताइएगा कि आपको कैसा लगा। ट्यूब का नाम फिर से बता दे रहे हैं, मेलाश्योर, जो कि मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगी ट्यूब का नाम मेलाश्योर। Bye bye, love you all. Channel जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा।